Good morning all of you. मैं Sunil Sharma, your English teacher. दोस्तों, अपन ने कल के ऑडियो लेक्चर में आपका जो चैप्टर एट है, ए गेम ऑफ चांस, यानी कि एक खेल का अवसर या एक सौभाग्य का खेल, कैसे भाग्य से अपन कोई चीज़ पा पाते हैं, एक जुआ टाइप खेल होता है दोस्तों। ये मेलों के अंदर आप जानते हो बाती बाती के खेल खिलाए जा रहे हैं। आप पिक्चर में भी देख रहे हो, बुक खोलो, आपका आठवां जो चैप्टर है, लेसन है, उसमें देखोगे कि जो मेला लग रहा है इसमें एक बच्चा किस तरीके से खेल खेलता है। आप सबका हार्दिक अभिनंदन भी है विवेकानंद के ऑनलाइन क्लासेस में। Please open your book and try to understand with me. मेरे साथ समझने का प्रयास करें विथ वर्ड मीनिंग, जो आपकी कल वाले चैप्टर की, जो कल आज वाले चैप्टर की कल मैंने ऑडियो लेक्चर में जो वर्ड मीनिंग डाली है उनको समझते हुए। ये एक बच्चा है, कैसे अपने चाचा के साथ मेले में जाता है अपने नौकर के साथ और कैसे खेल खेलता है भाग्य का। Every year on the occasion of Eid, Eid के प्रत्येक अवसर पर प्रत्येक वर्ष there was a fair in our village, हमारे गांव में एक मेला लगता था। Eid was a celebrated only one day, Eid तो एक दिन के लिए मनाई जाती थी। But the fair lasted many days, लेकिन मेला कई दिन तक चलता था। Tradesman from far and the wide come there with all kinds of goods, जो व्यापारी लोग थे बहुत दूर दूर से पास से अपना सामान लाते और यहाँ बेचते। गुड्स यानी सामान, टू सेल बेचने के लिए यहाँ ला के बेचते। You could buy anything from a small pin to a big buffalo, तुम एक छोटी सी पिन से लेके बड़ी से बड़ी भैंस भी वहाँ खरीद सकते थे, यानी मेले में सब चीज़ें बिकती थी दोस्तों। Uncle took me to the there fair, चाचा मुझे अपने साथ मेले में ले गए। भैया who worked for us at home, और वो भैया जो हमारे घर पे काम किया करता था नौकर के रूप में, वो भी हमारे साथ गया। Came with us three, there was a big crowd at the fair, जब हम मेले में पहुँचे तो वहाँ बहुत अधिक भीड़ थी। Uncle was leading us through the crowd when, sorry एक सेंटेंस उठ गया। There was a big crowd at the fair, uncle was leading us through the crowd when he met a few of his friends. चाचा हमें भीड़ के बीच ले जा रहे थे, तभी उनके कुछ मित्र में वहाँ मेले में मिल गए। They wanted him to spend some time with them, उन चाचा के सारे मित्र चाहते थे कि चाचा कुछ समय उनको दे। Uncle asked me whether I would be like to look around the fair with भैया till he came back. तो चाचा ने मुझसे पूछा कि क्या तुम, मैं अपने दोस्तों के साथ कुछ समय गुजारूंगा, क्या तुम इस अपने नौकर रूपी भैया के साथ मेला देख घूम कर देखना चाहोगे। I was happy to do that, मैंने ये बात खुशी से मान ली, मेरे लिए खुशी वाली बात थी। Uncle want me neither to buy anything nor to go to for far out while he was away.
चाचा ने मुझे चेतावनी दी थी कि उनकी अनुपस्थिति में मैंने तो बहुत दूर जाऊं और नहीं कोई चीज़ खरीदूं। I promise that I would be wait for him. मैंने वादा कर दिया कि मैं उनकी प्रतीक्षा करूंगा, उनकी उपस्थिति में कोई चीज़ खरीदूंगा और उनकी उपस्थिति में दूर जाऊंगा। भैया and I went from shop to shop. मैं और भैया एक दुकान से दूसरी दुकान पे जाते रहे, देखते रहे। There was many things, वहाँ बहुत सारी वस्तुएं थी। I would like to buy, उनमें से बहुत सारी वस्तुएं मैं खरीदना चाहता था। But I waited for uncle to return, लेकिन मैंने चाचा के वापस आने की प्रतीक्षा की। Then we came to what was a called the lucky shop. उसके बाद हम फिर एक लक्की शॉप नामक दुकान पर पहुंचे जिस पर लिखी हुई थी। चित्र में भी पिछले पेज के पिक में भी आपको दिखाया गया लक्की शॉप का चित्र। The shopkeeper was neither young nor old. जो लक्की शॉप का जो दुकानदार था वो न बहुत ज़्यादा वृद्ध था न जवान था। He was a middle age man, वो लगभग एक अधेड़ आयु का व्यक्ति था दोस्तों। He seemed neither too smart nor too lazy, न बहुत ज़्यादा चुस्त दुरुस्त दिख रहा था न बहुत ज़्यादा सुस्त। He wanted to everybody to try their luck. वो चाहता था कि प्रत्येक कस्टमर दुकान उसकी दुकान पे आए प्रत्येक व्यक्ति और अपना भाग्य आजमाए। There were dishes on the table between numbers from one to ten facing down. वहाँ पर मेज पर एक से दस संख्या वाली छोटी तस्तरियाँ उल्टी रखी हुई थी। All you had to do was to pay fifty paisa. Game खेलने के लिए पचास पैसे देकर कोई भी छः डिश छः तस्तरियाँ उठाकर pick up any six disc add उनमें से कोई से भी added up the number on the dishes and find the total. छः उठाकर उसके नीचे लिखी संख्या को जोड़कर कुल योग निकालना होता था। अब जो कुल योग आता था उसी the article marked with that the number was yours, उसे उस उसे उस योग संख्या वाली वस्तु मिल जाती थी वहाँ रखी हुई। An old man paid fifty paisa and selected six dishes. एक वृद्ध आदमी ने पचास पैसे देकर, खेलने के लिए पचास पैसे देने पड़ते थे दोस्तों, और पचास पैसे पहले बहुत हुआ करते थे। छः तस्तरियाँ उठाई, added up the number on them and found the total was fifteen. और छः तस्तरियाँ उठाई जिनका कुल योग पचा पंद्रह बन रहा था। तो he was given the article marked fifteen, उसे पंद्रह संख्या वाली वस्तु मिल गई। ये वस्तु एक सुंदर घड़ी थी दोस्तों, which was a beautiful clock, but the old man did not want a clock. लेकिन वो वृद्ध आदमी उस घड़ी को नहीं चाहता था। The shopkeeper obliged him buying it back of fifteen rupees. The old man went away very pleased. तो दुकानदार ने वो घड़ी वापस उस वृद्ध आदमी से खरीद ली जिसने वो गेम में जीती थी। उसे पंद्रह रुपये घड़ी के बदले में दे दी। पंद्रह रुपये मैंने खरीद लिया। वो आदमी खुशी खुशी पंद्रह रुपये लेके चला गया। अब ये सब राशिद देख रहा है।
अपने नौकर रूपी भैया के साथ। पहला गेम किस तरीके से पंद्रह रुपये जीत गए एक वृद्ध आदमी। यहाँ अपन अपने चैप्टर को आज यहीं रोकेंगे, ऑडियो लेक्चर को। नेक्स्ट में आपको आप चैप्टर हो चुका आपका दोस्तों, कल आपको आप चैप्टर कंप्लीट कराऊंगा। Please listen this audio again and again and try to understand it. कैसे राशिद ने देखा कि एक आदमी पंद्रह रुपये जीत चुका है, एक घड़ी जीता था पर घड़ी तो लेना नहीं चाहता तो पंद्रह रुपये उसे दिए गए। अब देखो कैसे लालची होता है और कल खेलता है अपने नेक्स्ट ऑडियो में। Okay, best of luck.